Hello friends, welcome to my YouTube channel Times_education। मेरा नाम है नंदिनी सिंह। डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में, ये evs की क्लास फाइव है और इसमें भी हम previous year paper को डिस्कस करेंगे। और ये 18 नवंबर 2012 का पेपर है। इसका पार्ट वन जो है वो हम लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं और ये पार्ट टू है जिसमें पंद्रह क्वेश्चन है। हम लोग पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन करके डिवाइड करके उनको डिस्कस करते हैं। तो ये पार्ट टू है, इसमें बचे हुए जो पंद्रह क्वेश्चन है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रोहन के विद्यालय में एक विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। इसका आयोजन एक उद्देश्य के साथ किया गया था। आपके विचार से कौन सा उद्देश्य जो है वो सर्वाधिक उपयुक्त है? इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना, सेकंड ऑप्शन है अभिभावकों को संतुष्ट करना, थर्ड ऑप्शन है विभिन्न व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना, फोर्थ ऑप्शन है शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना। तो इसका जो आंसर है वो सबसे जो उपयुक्त आंसर है वो है शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना, कि जो बच्चे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिव हो सकें, इसीलिए वो प्रदर्शनी का आयोजन किया गया है कि क्योंकि जब ये प्रदर्शनी आयोजित की जाएगी तो बच्चे कुछ ना कुछ क्रिएटिव, कुछ डिफरेंट करने की कोशिश करेंगे। तो हमारा जो मेन उद्देश्य है वो है बच्चों की क्रिएटिविटी को बढ़ाना। तो इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है, शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना। अब इसके तीनों ऑप्शन भी देख लेते हैं। विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना, ये कोई जो है वो उद्देश्य नहीं है कि हम लोग विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करें, लेकिन हालांकि आजकल के जो स्कूल्स हैं वो काफ़ी कोशिश करते हैं, जितने भी प्राइवेट स्कूल हैं, कि उनके जो स्कूल का नाम है वो फेमस हो जाए। लेकिन ये कोई मेन उद्देश्य नहीं है, ये तो ये बात की बातें हैं। अभिभावकों को संतुष्ट करना ये भी कोई उद्देश्य नहीं है। विभिन्न व्यवसायों के लिए विद्यार्थियों को प्रशिक्षित करना ये ऑप्शन हो सकता है, लेकिन इसका सबसे जो सर्वाधिक जो उपयुक्त जो उसका उद्देश्य है वो है डी ऑप्शन, शिक्षार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम को उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांसा या ब्रांच के विषय में जिसका उपयोग गोलको गोलकुंडा के लिए गोलकुंडा किले में, यहाँ पे गोलकुंडा किले में जो है, यहाँ पे केले टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, किले में मिली तोप में किया गया था, सही कथन को चुनिए। तो मतलब इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, कांसा जो है वो तांबा तथा टिन की मिश्र धातु है। सेकंड ऑप्शन है कांसा जो है वो तांबा तथा प्लेटिनम की मिश्र धातु है। थर्ड ऑप्शन है कांसा एक तत्व है। फोर्थ ऑप्शन है कांसा तावर तांबा या कॉपर तथा जस्ता या जिंक की मिश्र धातु है। तो इसका जो ऑप्शन है वो ए ऑप्शन सही है। कांसा जो है वो क्या है, वो तांबा मतलब कॉपर और टिन की जो है वो मिश्र धातु है। आजकल इसका उपयोग क्या किया जाता है, बर्तन या मूर्तियाँ आदि बनाने में भी हम लोग करते हैं। तो इसका जो है वो ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोग और प्रयोगात्मक कार्य करते हुए श्यामा का निष्पादन कक्षा में सर्वश्रेष्ठ होता है। उसे बहुत सृजनात्मक शिक्षार्थी माना जाता है, इसीलिए वह डैश डैश के द्वारा संकल्पना को सीखती है। ऑप्शन दिए गए हैं अपसारी चिंतन, सेकंड ऑप्शन है मॉडलिंग, थर्ड ऑप्शन है अनुकरण, फोर्थ ऑप्शन है अभिसारी चिंतन। तो इसका जो ऑप्शन है वो ए ऑप्शन सही है, अपसारी चिंतन। श्यामा जो है वो अपसारी चिंतन के माध्यम से माध्यम से संकल्पनाओं को सीखती है। इस प्रकार के जो चिंतन में क्या होता है, वो शिक्षार्थी जो है वो दिए गए तथ्यों में अपनी ओर से कुछ नया जोड़कर कुछ निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचते हैं, अर्थात कुछ नवीन तथ्यों का सृजन करते हैं जो बच्चे होते हैं, तो वो क्या है, अपसारी चिंतन कहलाता है। हम लोग मतलब जैसे कोई टीचर ने कुछ बताया तो हम उसमें से कुछ नया करके, कुछ नया ऐड करके फिर हम उस निष्कर्ष पर पहुँचे, मतलब नवीन तथ्यों का सृजन करें, यही है अपसारी चिंतन। मॉडलिंग ये कोई ऑप्शन नहीं हुआ, अनुकरण, ये सारे गलत है। उसका जो ऑप्शन सही है वो अपसारी चिंतन, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल अलबरूनी जिस देश से आया था उसका नाम क्या है? ऑप्शन है उज़्बेकिस्तान, ओमान, अफगानिस्तान या बांग्लादेश। तो इसका जो ऑप्शन है वो ए ऑप्शन सही है, उज़्बेकिस्तान। अलबरूनी जो है वो ग्यारहवीं शताब्दी में महमूद गजनी के साथ उज़्बेकिस्तान से आया था और ये ये जो अलबरूनी था, बरूनी नहीं है यहाँ पे, अलबरूनी है ये बरूनी। ये जो है ये एक प्रसिद्ध इतिहासकार था, उसने क्या किया था, भारत का विशद विशद वर्णन किया था, तहकीक ए हिंद नामक पुस्तक में किया था। पुस्तक का नाम क्या था, तहकीक, ये नहीं है, तहकीक ए हिंद, इस न, इस नाम की एक उसने पुस्तक लिखी थी और भारत का उसने क्या किया था, विशद रूप से वर्णन किया था। इसका जो ऑप्शन है वो ए ऑप्शन सही है, उज़्बेकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पब्लिक स्कूल में प्रत्येक कक्षा में लगभग दो से तीन बच्चे जो हैं वो विशेष आवश्यकता वाले हैं। कुछ बच्चे हैं वो शारीरिक या मानसिक रूप से विकलांग हैं। यह बच्चे अन्य बच्चों के साथ उसी कक्षा में एक साथ पढ़ते हैं। उपरोक्त जो है ये जो दिया गया है कथन, वो उपरोक्त पब्लिक स्कूल ये ये जो पब्लिक स्कूल दिए गए हैं इसमें से निम्न में से किसका अनुपालन करता है? तो ऑप्शन है समवयस्क शिक्षा, सेकंड ऑप्शन है प्रतिपूरक अधिगम, थर्ड ऑप्शन है सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, फोर्थ ऑप्शन है समावेशी शिक्षा। जो इसका जो सही ऑप्शन है वो है समावेशी शिक्षा। यह जो है वो पब्लिक स्कूल में समावेशी समावेशी शिक्षा का अनुपालन कर रहे हैं। समावेशी शिक्षा का अर्थ है कि जिसमें कोई डिसेबिलिटी होती है, जिसमें कोई अक्षमता है, कोई भी हो, चाहे वो विकलांग रूप से हो, मानसिक रूप से हो या जिनको देर में समझ में आता है, ऐसे बच्चे हों, वो क्या करेंगे, वो कक्षा में उन्हीं बच्चों के साथ पढ़ेंगे जो नॉर्मल हैं बच्चे। तो उनको शामिल करने का उद्देश्य क्या है कि उनको विशेष रूप से क्या है कि उनको कुछ सीख सीखने को मिले, उनको एक्स्ट्रा वो ना दिया जाए। तो ये क्या है, समावेशी शिक्षा का अनुपालन करता है। तो इस प्रकार की शिक्षा का है व्यवस्था से जो शिक्षा व्यवस्था है वो असमर्थ बच्चों की शिक्षा जो है वो सामान्य बच्चों के साथ कराई जाती है, जो कि क्या है, समावेशी शिक्षा का जो है वो मेन उद्देश्य है। तो इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है, समावेशी शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर्षण के विषय में चर्चा करते समय एक शिक्षिका ने इस संकल्पना की व्याख्या करते हुए बहुत से उदाहरण दिए। इनमें से कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिसमें घर्षण हमारे दैनिक जीवन में उपयोगी है। उस शिक्षिका ने कक्षा में दिए जो एग्जाम्पल दिए थे वो नीचे दिए गए हैं। हम पेन की नोक और कागज़ के बीच घर्षण होने के कारण ही लिख पाते हैं। सेकंड उसने दिया, हम फर्श पर हमारे पैरों और फर्श फर्श के बीच में घर्षण के बीच घर्षण के कारण ही चल पाते हैं। ऊर्ध्वा ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंकी गई जो कोई गेंद है वो घर्षण के कारण ही हमारे पास वापस लौटती है, ये घर्षण के कारण नहीं लौटती है। ये क्या है, हमारे पास जो है वो गुरुत्वाकर्षण के कारण ही हमारे पास वापस आती है। फोर्थ है, घर्षण के कारण ही हम किसी गतिशील वाहन को ब्रेक लगा लगाकर रोक सकते हैं। तो इसमें जो है वो सी ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, जो ए बी और डी, ए बी डी इसमें किसमें दिए गए हैं, ए बी डी। इसका जो सेकंड ऑप्शन है वो सही है, जबकि जो सी ऑप्शन है वो मैच नहीं कर रहा, जबकि इसमें भी सी है, इसमें भी सी, इसमें सी, जी ये ऑप्शन जो है वो अलग हो जाते हैं। इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है, डी ए बी। जो ऊर्ध्वाधर रूप से हम कोई भी वस्तु या गेंद ऊपर फेंकेंगे तो वो गुरुत्वाकर्षण के कारण हमारे पास नीचे आएगी, ना कि घर्षण के कारण। तो इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पश एक पश्मीना शॉल लगभग साधारण डैश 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 साधारण स्वेटरों के बराबर गर्म होती है तथा एक साधारण पश्मीना शॉल को बनाने हेतु कितने घंटों का समय लगता है। ऑप्शन दिए गए हैं, छः स्वेटरों के बराबर होती है और 200 घंटे का समय लगता है, दस स्वेटरों के बराबर होती है और ढाई सौ घंटे का समय लगता है और दस स्वेटरों के बराबर होती है, दो सौ घंटे का समय लगता है। डी ऑप्शन है छः स्वेटरों के बराबर होती है और ढाई सौ घंटे का समय लगता है। इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है, छः स्वेटरों के बराबर होती है और इसको बनाने में ढाई सौ घंटे का समय लगता है पश्मीना शॉल बनाने में। इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है। पश्मीना शॉल जो होता है ये ये जो हिमालय में जो ऊंचाइयों पर जो लोग पहाड़ी पर रहते हैं वहाँ पे एक चांगपा जनजाति होती है, वो लोग एक भेड़ पालते हैं, उसी से ये पश्मीना नाम की ऊन ऊन निकलती है जिससे ये क्या है पश्मीना शॉल बनाया जाता है। और हमारा जो एक बाल है वो उसके छः बालों के बराबर होता है, तो ये बहुत ही पतला बाल होता है जिससे ये शॉल बनाया जाता है। इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरिता की शिक्षिका उसे विभिन्न सामूहिक गतिविधियों में शामिल करती है, जैसे समूह चर्चा, समूह परियोजना आदि। उसकी शिक्षिका सीखने के किस आयाम का अनुगमन कर रही है? ऑप्शन है प्रतियोगिता आधारित सीखना, सेकंड ऑप्शन है सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना, थर्ड ऑप्शन है मनोरंजन द्वारा सीखना, फोर्थ ऑप्शन है भाषा निर्देशित सीखना। तो जो सरिता की शिक्षिका है वो उसको समूह चर्चा और समूह परियोजना जो गतिविधि है वो उसको सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखने का अनुगमन कर रही है। इसका जो ऑप्शन है वो बी ऑप्शन सही है। इस प्रकार से सीखने से बच्चों में क्या होती है, मैच्योरिटी होती है और उनके साथ साथ उनका सामाजिक विकास भी होता है। तो इसका जो है वो बी ऑप्शन सही है, सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपेंथीस एक पौधा है जो मेढकों, यहाँ पे मेढकों हैं, मेढकों, कीड़े मकोड़ों और चूहे जैसे छोटे जीव को अपने अंदर फांस कर खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा पाया जाता है। ऑप्शन है असम, उड़ीसा में, अरुणाचल प्रदेश में या मेघालय में। इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है, मेघालय में। नेपेंथिस एक प्रकार का कीटभक्षी पौधा है और यह पौधा अपनी नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए छोटे छोटे जो की, कीट होते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, चूहे आदि को खा जाता है। यह पौधा जो है मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? भारत में मेघालय में पाया जाता है। इसका जो है वो डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसे चुनिए जो अन्य से भिन्न है। ग्रीस, पेट्रोल, कोयला, पैराफिन मोम। इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है, पेट्रोल। पेट्रोल जो है वो एक तरल ईंधन है, जबकि जो अन्य है ग्रीस, कोयला और पैराफिन मोम वो एक क्या है, ठोस प्रकार के ईंधन है। पेट्रोल जो है वो एक तरल ईंधन है। इसका जो ऑप्शन है बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के गांव में बहुत से किसान अतिरिक्त धन कमाने के लिए मधुमक्खी पालकर शहद शहद एकत्रित करने का कार्य करते हैं। मधुमक्खी पालन करने का सबसे अच्छा समय है। ऑप्शन है जुलाई से सितंबर, सेकंड ऑप्शन है अक्टूबर से दिसंबर, थर्ड ऑप्शन है जनवरी से मार्च, फोर्थ ऑप्शन है अप्रैल से जून। इसका जो ऑप्शन है बी ऑप्शन सही है, अक्टूबर से दिसंबर। मधुमक्खी पालन हेतु सबसे जो उपयुक्त समय है वो अक्टूबर से दिसंबर के मध्य होता है। और इस समय क्या होती है, मधुमक्खियाँ फूलों से पराग को पराग को अधिक मात्रा में एकत्र करती हैं, जिससे वो अधिक मात्रा में शहद भी बना पाती हैं। इसका जो ऑप्शन है बी ऑप्शन सही है, अक्टूबर से दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ही तरह की फसल बार बार उगाने और बहुत से रसायनों के उपयोग करने से मृदा में क्या हो जाता है, मतलब मृदा डैश किसी विशेष फसल के लिए उपयोगी बन जाती है। बी ऑप्शन है सिंचाई के लिए उपयुक्त बन जाती है। डी सी ऑप्शन है उर्वर जो हो उपजाऊ बन जाती है और डी ऑप्शन है बंजर हो जाती है। तो इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन सही है, बंजर हो जाती है। एक विशेष फसल के लिए उपयोगी नहीं होती है, क्योंकि हम उसमें अगर बार बार एक ही फसल उगाएंगे तो जो मिट्टी की उर्वरा शक्ति है वो कम हो जाती है और रसायनों का भी प्रयोग करेंगे तो जो ऊपर की ज़मीन है वो बिल्कुल ही उसकी उर्वरा शक्ति है जो वो चली जाएगी, जिससे हम उसमें कोई भी फसल अच्छी मात्रा में नहीं उगा पाएंगे। तो भूमि क्या है धीरे धीरे बंजर होने लगती है। तो इसका जो है वो डी ऑप्शन सही है, बंजर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से लेह और लद्दाख के मकानों की विशेषताएं चुनिए। यहाँ पे है चुनिए। ऑप्शन है पेड़ के तनों से बनी लकड़ी की ढालू छतें। बी ऑप्शन है निचली मंजिल में कोई खिड़की नहीं। सी ऑप्शन है पत्थर, मिट्टी और चूने से बनी दीवारें। डी ऑप्शन है लकड़ी के फर्श। अब अब इसमें ये जो है वो ऑप्शन दिए गए हैं सी डी ए या ए वी डी या फिर ए वी सी या वी सी डी। तो इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है, ए बी और डी। मतलब इसमें से जो सी है वो नहीं है, क्योंकि पत्थर, मिट्टी और चूने से बनी दीवारें नहीं होती हैं, बल्कि पेड़ के तनों से बनी होती हैं और लकड़ी की उसमें ढालू छतें होती हैं और निचली मंजिल पे कोई खिड़की नहीं होती है। और डी ऑप्शन जो है वो लकड़ी के इसमें फर्श होते हैं। सुरक्षा और स्थायित्व की दृष्टि से हम देखते हैं कि वातावरण क्रियाशीलता जो है इनकी उपस्थिति में इसका निर्माण आवश्यक हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो लेह लद्दाख हैं भूकंप क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, इसीलिए सुरक्षा की दृष्टि से पेड़ के तनों से बनी जो लकड़ी है उनकी ढालू छतें और निचली मंजिल पर कोई खिड़की नहीं होना और लकड़ी का फर्श होना, यही वहाँ के लिए उपयुक्त है। इसीलिए इस प्रकार के घरों का वहाँ पे यूज़ किया जाता है और वहाँ के घर जो हैं वो इसी प्रकार से बनाए जाते हैं। तो इसका जो है वो सेकंड ऑप्शन सही है, ए बी और डी।
यहाँ पे जो ये क्वेश्चन दिया गया है वो एनसीईआरटी से है। आप लोग evs की one third to fifth NCERT पढ़ना ना भूलें, ये आप ज़रूर पढ़ के जाएं क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो यहीं से पूछे जाते हैं और ये भी एक एनसीईआरटी की बुक से ही पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरुण भारत संघ नामक समूह संबंधित है। ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, स्कूलों में दोपहर का पका हुआ भोजन उपलब्ध, दोपहर में पका हुआ भोजन उपलब्ध कराना। सेकंड ऑप्शन है आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के बच्चों के लिए निःशुल्क कोचिंग कक्षाएं चलाना। थर्ड ऑप्शन है पुरानी झीलों को पुनर्निर्मित करवाना। डी ऑप्शन है विशेष रूप से सक्षम बच्चों को सीखने में मदद कराना। इसका जो ऑप्शन है वो सी ऑप्शन सही है, पुरानी झीलें झीलों को पुनर्निर्मित कराना। तरुण भारत संघ एक पुरानी ये जो संघ है इससे पुरानी झीलों को पुनर्निर्मित करवाने का कार्य किया जाता है। वर्ष 1975 में राजस्थान विश्वविद्यालय में जयपुर में जो अग्नि पीड़ितों की सहायता के लिए यह गठित जो संस्था है वो 35 वर्षों से वीरान गांव में हरियाली वापस लौटाने में कार्यरत है। ये जो है तरुण भारत संघ जो आग लगी थी वहाँ पे जयपुर में, तो जितने भी उनको वीरान गांव हैं उनको वापस हरियाली लौटाने का काम कर रही है। तो ये क्या है, पुनर् झीलों को निर्मित करवाने का भी कार्य कर रही है। इसका जो है वो सी ऑप्शन सही है। तो ये थे पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले प्रीवियस ईयर को डिस्कस करेंगे 2013 को। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक share subscribe कीजिए। जो भी सजेशन हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.